भारत और बंगलादेश के बीच खेले गए निधास ट्रोफी के मैच में भारतिय टीम ने बंगलादेश को 17 रनों से हराकर फाइनल में अपना स्थान बना लिया है। इस मैच में टोस हारने के बाद पहले बल्ले बाजी करने उतरी भारतिय टीम ने निर्धारित 20 ओवरों में कप्तान रोहित शर्मा के नवासी सुरेश रैना सेंतालिस वशिखर धवन के 35 रनों की मदद से 3 विकेट पर 176 रन बनाए। जिसके जबाब में बंगलादेश की टीम 6 विकेट खोकर 169 रन ही बना सकी। बंगलादेश की तरफ से सबसे ज्यादा रन विकेट की पर रहीम ने 72 रन बनाए। इसके अलावा तमीम व सबीर रहमान ने भी 27-27 रन बनाए। भारत की तरफ से सबसे ज्यादा विकेट वाशिक्टन सुन्दर ने लिए। उन्होंने चार ओवरों में 22 रन देकर तीन विकेट जटके। इसके अलावा मोहम्मद सिराज यजुवेंदर चहल वशारदूल ठाकुर को एक-एक विकेट मिला। मैं जीतने के बाद हुई प्रेस कोम फ्रश में बंगलादेश के कप्तान महमुद उला ने अपना बड़ा बयान देते हुए कहा है कि इस जीत की हकदार पूरी भारतिय टीम ही है। उन्होंने कहा कि खास तोर पर रोहित शर्मा। जिन्होंने शुरू से ही धरे दिखाते हुए बल्ले बाजी की और खराब गेंद मिलने पर प्रहार किया। उनकी बल्ले बाजी को देखकर कहीं नहीं लग रहा था कि वो फोर्म में नहीं है। उन्होंने शांदार पुल शोट खेले जिसके चलते ही हम भारतिय टीम को एक अच्छा स्कोर बनाने से रोप नहीं पाए। अगर शुरू में ही रोहित का विकेट मिल जाता तो फिर हम भारतिय टीम को सस्ते में आउट कर सकते थे। इसलिए रोहित की जितनी तारीफ की जाए वो कम है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि रोहित शर्मा ने अच्छा खेल दिखाया है तो इस वीडियो को लाइक करें। तथा नई नई जानकारी पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।